नमस्कार आप देख रहें नया भारत दर्पन समाचार और मैं हूँ आपके साथ जियोतिका आईए रुकरते हैं खबर की ओल लौहर पक्षिम में जनकल्यान सेवा संग में बच्चों को किया गया सम्मानिक प्रात्मिक विद्याले लौहर पक्षिम में रविवार को जनकल्यान सेवा संग की ओल समानिक ज्यान प्रतियोगिता में शामेन पच्चों को पूर्व सपा विधायक अनूप संडा ने शीर्ड मेडल वा प्रशस्त पत्र देकर समानित किया जनकल्यान सेवा संग की संड़क्षक डॉक्टर उदयनात यादव की अगवाई में 31 दिसंबर 2023 को समान ग्यान प्रतियोगिता का आयूजिन कराया गया था जिसमें जिले की 17 विद्याले में से 300 बच्चों ने प्रतियोगिता में प्रतिभा किया था रविवार को प्रात्मी विद्याले लोहर पक्षि में पुरुस्तार कारक्रम आयूजित किया गया जिसमें प्रतम रिशी यादव डुतिये गरीमा सिंग्वा अनुच प्रताब यादव तरतियोगिता निखिल यादव बच्चों को शीर्ड देकर समानित किया गया विवेक अग्रहरी सौरपकश्यप आयूश यादव आकाश कुमार रूभी यादव गौतम आदी बच्चों को मेडल वा प्रशस्त पत्र देकर समानित किया गया स्मॉकेपर करतार्ष केशव यादव विनोध जैसवाल शिद्शियां रामकृपाल मौर्य ओशाद्यक्ष राम सेवक पाल इंद्रपाल यादव प्रजेस यादव घुलाम हुसेन दयाराम आंसराज जिला पंचार सदस विरेंद मौर्य ग्यान प्रकाश यादव रामकुम पाल, त्रियोगी प्रिधान स्वामीनात यादो, देवता दीन मिशार शुगम सिंग यादो, ज्यान सिंग मुकेश शर्मा रमेश यादो, राम अचल यादो, राम सिंग आदिव पस्दिते हैं। पढ़ती है, जहां सरकारी नहीं पहुंचती हैं। परिच्छा में दोसो दो बच्चे थे, तो क्या संदिश देना चाहते हैं बच्चों का? समाज में बहुत धीक प्रतितरधा होनी चाहिए, बच्चों में कंप्रीशन हो, जब कंप्रीशन होगा तभी बच्चे आगे बढ़ेंगे, बहुत धीक अस्तर उनका उंच होगा। समाज में एक प्रतितरधा हो, पढ़ाई की प्रतितर और बच्चे आगे बढ़ें ह। समाज की प्रतित समरपन हो उनका। स्वामाजिक जन कल्यान सेवा संग द्वारा प्रतेकवर्ष ग्नाम लवहर पस्चिव में जो ड़क्टर उदेनाथ यादोदी द्वारा इस्थापित किया गया है मेधावी बच्चों का समान उत्सा वर्धन के है तो समान गयान प्रत्युक्ता कराई जाती है उसका प्रुष्टा रुष्टार में आज वही कारिक्टर में जो बच्चे आये हैं उनके भविश्च के लिए मैं अपनी तरफ से बहुत-बहुत सुपक्रामना देता हूं और ड आज के बच्चे खाली मुबाइलों पर लगे हुए हैं पढ़ाई पर कम द्यान दे रहे हैं अभिवावकों के लिए क्या संद्रिद देना चाहिए तकनीक अगर हमारे जीवन में आएगी तो उस तकनीक के दुस्परभाव होँ हमकों जहिलने पढ़ाएं कि मुबाइल हमारे जीवन में आया है और हमारे पूरे समाज ने उसको अंगिकार किया तो जाहिर बात है कि उसके माध्यम से और उस मुबाइल के पूरे इस जो प्रभाव बढ़ रहा है उसके पीछे पूरा बजार का बजार से मेरा अतात्तर है कि पुरी दुनिया की जो आर्थिक महाशक्तियां वो इस मोबाइल के माध्यम से हर वो रुपए हर महीने डाटा के माध्यम से खौल के माध्यम से जन्ता की जेश से निकालने का थाम दोगती है और बच्चों को उसके बारे में उसके आदी हों लती हों इस तरीके के तमाम इस पर कंटेंट ऐसी साम इस खबर में बस इतना ही मिलते हैं दूसरी खबर में नया भारत दरपन समाचार के साथ